Hello friends, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों आज है 7 मई 2020 और 7 मई 2020 से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चंस को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इनसे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो भी आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आपका पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कहा है कि राज्य में अफ्रीकी स्वाइन फीवर का पहला मामला पाया गया है? दोस्तों हाल ही में किस राज्य सरकार ने कहा है कि राज्य में अफ्रीकी स्वाइन फीवर का पहला मामला पाया गया है? तो ऑप्शन आपके पास असम, दिल्ली, पंजाब या फिर गुजरात। तो दोस्तों आपको जो यहाँ पे राइट आंसर है वह है option number A. Option number A Assam is the right answer. Assam की गवर्नमेंट ने कहा है कि अफ्रीकी स्वाइन फीवर का पहला मामला पाया गया है। दोस्तों बात आई है अफ्रीकी स्वाइन फीवर। दोस्तों यह अफ्रीकी स्वाइन फीवर है, यह जंगली सूअरों में होने वाली एक वायरल बीमारी है, जंगली सूअरों में। अफ्रीकी स्वाइन फीवर का जो पहला मामला पाया गया था दोस्तों वह 1921, 1921 में केनिया व इथोपिया में देखा गया था, केनिया व इथोपिया में। दोस्तों बात करते हैं यदि असम गवर्नमेंट की, तो असम की जो कैपिटल है वह है दिसपुर। असम के सीएम हैं सर्बानंद सोनोवाल और असम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। दोस्तों असम में ही है काजीरंग, काजीरंगा नेशनल पार्क, जो कि है एक सींग वाले गेंडा के लिए प्रसिद्ध। तो आपको इस क्वेश्चन से इतने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में अस्थिर वित्तीय स्थिति के मद्देनज़र किस बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया है? दोस्तों हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने अस्थिर वित्तीय स्थिति के मद्देनज़र किस बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया है? तो ऑप्शन आपके पास Dena bank, CKP bank, Utkarsh bank या फिर एक्सिस बैंक। तो आपका यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है option number B is the right answer, जो कि है सीकेपी सहकारी बैंक। दोस्तों सीकेपी सहकारी बैंक का जो मुख्यालय स्थित है वह मुंबई माटुंगा में स्थित है, मुंबई माटुंगा में। बात आई यहाँ पे भारतीय रिजर्व बैंक की, तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को।
एक अप्रैल 1935 को। और इसका जो राष्ट्रीयकरण किया गया था, वह किया गया था एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। आपको याद रखना है, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। और आरबीआई, भारतीय रिजर्व बैंक का जो हेडक्वार्टर है, वह मुंबई, महाराष्ट्र में स्थित है। मुंबई, महाराष्ट्र में। और दोस्तों, आरबीआई के जो अभी हाल ही में गवर्नर हैं, वह हैं शक्तिकांत दास, और जो कि हैं पच्चीसवें नंबर के। यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से नंबर के हैं। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस भाषा के मशहूर कवि और प्रोफेसर के एस निसार अहमद का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? किस भाषा के मशहूर कवि प्रोफेसर के एस निसार अहमद का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो ऑप्शन आपके पास हिंदी, तमिल, कन्नड़ या फिर पंजाबी। तो दोस्तों, आपका जो राइट ऑप्शन है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, हिंदी भाषा के मशहूर कवि थे के एस निसार अहमद। दोस्तों, यह इनको 1981 में राज्योत्सव पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और इनको ही 2008 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, जो कि भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो दोस्तों, इसलिए आपको यह याद रखना है इनका नाम, जो कि है के S Nisar Ahmad. Next question देखते हैं। हाल ही में किस राज्यों में कोविड 19 संक्रमण को रोकने के लिए ठीकरी पहरा का उपयोग किया जा रहा है? क्वेश्चन आपका, हाल ही में किस राज्यों में कोविड 19 संक्रमण को रोकने के लिए ठीकरी पहरा का उपयोग किया जा रहा है? तो ऑप्शन आपके पास ऑप्शन ए है दिल्ली एवं हरियाणा, ऑप्शन बी दिल्ली एवं उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी पंजाब एवं हरियाणा या फिर पंजाब एवं गुजरात। तो यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी पंजाब एवं हरियाणा। दोस्तों बात आई है ठीकरी पहरा। अब ये ठीकरी पहरा क्या है? तो दोस्तों ठीकरी पहरा के अंतर्गत गांव के ही दो या तीन चार लोग को नियुक्त किया जाता है, जो कि रात में गांव में पहरा देते हैं। और उनका काम क्या रहता है कि उनका यह निश्चित करना कि गांव में रात में कोई भी संदिग्ध व्यक्ति रात में गांव में प्रवेश ना कर सके। तो यह काम होता है ठीकरी पहरा के अंतर्गत, जो कि पंजाब एवं हरियाणा में उपयोग किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत कितने रुपए की दूसरी किस्त को मंजूरी दे दी है? तो ऑप्शन आपके पास एक हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये या सात सौ रुपये। तो यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी पाँच सौ रुपये।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत यह तीन किस्तों में प्रदान किए जाएंगे, जिसकी दूसरी किस्त में दिया गया है पाँच सौ रुपये। इसकी जो पहली किस्त आई थी उसमें करीब 20 करोड़ महिलाओं को लाभ प्राप्त हुआ था, 20 करोड़ महिलाओं को। दोस्तों जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है इसके तहत जो राशि जमा उन्हीं खातों में की जाती है जो कि प्रधानमंत्री जन धन योजना के अंतर्गत रजिस्टर्ड हैं, प्रधानमंत्री जन धन योजना के अंतर्गत। और जो प्रधानमंत्री जन धन योजना है इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 2014 में। आपको याद रखना है 2014 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस संस्था ने हाल ही में उच्च संक्रमण क्षेत्रों के तेजी से और रासायनिक मुक्त कीटाणु शोधन हेतु एक अल्ट्रावायलेट यूवी कीटाणु शोधन टावर विकसित किया है? तो ऑप्शन आपके पास DRDO, ISRO, SSC, Hindustan Aeronautics Limited. तो दोस्तों आपका जो यहाँ पर राइट ऑप्शन है option number A DRDO. DRDO ने ही विकसित किया है उच्च संक्रमण तेज क्षेत्रों के लिए, जो कि है रासायनिक मुक्त कीटाणु शोधन। और इसका जो नाम है इस उपकरण का वह है यूवी ब्लास्ट। यूवी ब्लास्ट मतलब अल्ट्रावायलेट ब्लास्ट। दोस्तों इसका जो निर्माण किया गया है वह दिल्ली की प्रयोगशाला लेजर साइंस एंड टेक्नोलॉजी द्वारा किया गया है। इसमें दोस्तों क्या किया जाएगा, इसमें हवाई अड्डे, shopping malls, metro, hotel, factory, दफ्तर आदि को भी संक्रमण मुक्त करने का करने में मदद मिलेगी, इसलिए इसको विकसित किया गया है। दोस्तों इसको किसने विकसित किया है? डीआरडीओ ने। तो बात करते हैं डीआरडीओ की। डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1958 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वह है नई दिल्ली में। और इसके जो इसका जो मोटो है दोस्तों वह है वलस्य मूलम विज्ञानम, वलस्य मूलम विज्ञानम। और इसके जो हेड हैं अभी चेयरमैन है मतलब वह है जी सतीश रेड्डी। तो आपको सारे फैक्ट्स याद रखना है, जी सतीश रेड्डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोरोना वायरस के बीच लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा कवर प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य निम्न में से कौन सा है? कोरोना वायरस के बीच लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा प्रदान कवर करने वाला प्रदान करने वाला, तो ऑप्शन आपके पास बिहार, झारखंड, पंजाब या फिर महाराष्ट्र। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन है option number D Maharashtra. Maharashtra ने ही अपने लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा प्रदान किया है कोरोना के प्रति। तो दोस्तों महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने यह घोषणा की थी और यह भारत का पहला राज्य बन गया था। दोस्तों बा, बात करें यदि महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र की जो स्थापना हुई थी वह एक मई 1960 को हुई थी।
और दोस्तों एक मई को मजदूर दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है। और महाराष्ट्र की जो कैपिटल है वह है मुंबई और इसकी जो शीतकालीन कैपिटल है वह है नागपुर। तो आपको दोनों ही याद रखने हैं। और महाराष्ट्र के अभी हाल ही में सीएम नियुक्त हुए हैं उद्धव सिंह ठाकरे और यहाँ के जो गवर्नर हैं वह हैं भगत सिंह कोश्यारी। तो आपको दोनों ही याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, किस कश्मीरी उत्पाद को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो आपको बताना है ऑप्शन आपके पास केसर, गुड़, मूंगफली, चना। तो यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए केसर। केसर को ही हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है। दोस्तों कश्मीरी केसर दुनिया का एकमात्र ऐसा केसर है जो कि 1600 मीटर की ऊंचाई पर उगाया जाता है। दोस्तों बात हुई है जीआई टैग की। जीआई टैग का फुल फॉर्म होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, जो कि एक विशेष क्षेत्र में एक विशेष उत्पाद के लिए दिया जाता है, भौगोलिक संकेत जिसको हिंदी में बोलते हैं। दोस्तों भारत में जो जीआई टैग दिया गया था सबसे पहले वह दार्जिलिंग की चाय को 2004 में दिया गया था, दार्जिलिंग की चाय को। दोस्तों भारत में यह किसके द्वारा दिया जाता है? तो यह geographical indication of goods act 1999, geographical of goods act 1999 के तहत दिया जाता है, जो कि प्रभावी हुआ था 15 सितंबर 2003 से। दोस्तों 2003 से यह प्रभाव में आया था। दोस्तों इंटरनेशनल लेवल पर किसके द्वारा दिया जाता है? तो यह W T O world trade organisation के द्वारा दिया जाता है। तो आई होप कि आपने ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद कर लिए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, देश की सबसे बड़ी तेल कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के नए चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन आपके पास राहुल सचदेवा, ओम कश्यप, जगत राय, श्रीकांत माधव वैद्य। तो यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन है वो दोस्तों वह है option number D Shrikant Madhav Vaidya. दोस्तों यह अभी हाल ही में चेयरमैन नियुक्त करे जाएंगे, जिनका कार्यकाल स्टार्ट होगा 1 जुलाई 2020 से 31 अगस्त 2023 तक, जो कि दोस्तों संजीव सिंह का स्थान लेंगे। अभी हाल ही में जो उनका जो अभी इसके जो चेयरमैन हैं वह संजीव सिंह हैं, लेकिन इनका जो कार्यकाल होगा वह जून 2020 में ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद नियुक्त किए जाएंगे श्रीकांत माधव वैद्य। दोस्तों यदि बात करें IOCL Indian oil corporation की, तो इसकी स्थापना हुई थी 30 जून उन्नीस सौ उनसठ को, 30 जून उन्नीस सौ उनसठ को, और इसका जो हेडक्वार्टर है वह है नई दिल्ली, नई दिल्ली में। और इसके जो अभी हाल ही में जो चेयरमैन हैं वो तो अभी संजीव सिंह ही हैं, और इनके बाद जो नियुक्त होंगे वह श्रीकांत माधव वैद्य होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, के किस वरिष्ठ नेता को लोकसभा में लोक लेखा पर संसदीय समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन आपके पास अधीर रंजन चौधरी, कपिल सिब्बल, विजय सिंह, रमेश दत्ता। तो यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन है, option number A, Adhir Ranjan Chowdhury. Adhir Ranjan Chowdhury को ही अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। दोस्तों, यह समिति जो होती है, इसका अध्यक्ष हमेशा विपक्ष का नेता ही होता है, विपक्ष का सदस्य ही होता है, जो कि हैं कांग्रेस के सदस्य अधीर रंजन चौधरी। दोस्तों, इसमें 22 सदस्य होते हैं, जिसमें 15 लोकसभा के व सात राज्यसभा के सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। दोस्तों, इसका जो कार्य होता है वह कैग के द्वारा, कैग के द्वारा जो लेखा परीक्षण दिए जाते हैं उनकी यह जांच करता है और उसी के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं अधीर रंजन चौधरी। इसका जो कार्यकाल अभी स्टार्ट होगा वह एक मई 2020 से 30 अप्रैल 2021 तक चलेगा, तो आपको याद रखना है। तो दोस्तों, यह रहे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप कि आपने इन क्वेश्चंस को बड़ी अच्छी तरह से देखा होगा और इनको समझा होगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद।